Hello my dear students, मैं deepak mangal आप सभी का स्वागत करता हूं मेरे अपने केमिस्ट्री यूट्यूब चैनल पर। बच्चों, आज का जो लेक्चर है, आज का लेक्चर स्पेशली मैंने टेंथ क्लास के लिए बनाया है और टेंथ क्लास का ये जो लेक्चर है इसके अंदर मैं आप लोगों को केमिस्ट्री का chapter number two acid base and salt पढ़ाने वाला हूं। ठीक है बच्चों, ये जो चैप्टर है ये बेसिकली काफी अच्छा चैप्टर है, काफी सिंपल चैप्टर है, इसलिए मैंने इसे चूज किया है ताकि आप लोग इसे आसानी से समझ सको। नाइन्थ क्लास का एक छोटा सा जो ज्ञान हमें यहाँ पे होना चाहिए वो है आयंस। ठीक है, नाइन्थ क्लास के अंदर आप लोगों को एटम्स वाला जो चैप्टर है, ठीक है ना, एटम मॉलिक्यूल एंड आयन, ये वाला चैप्टर आप लोगों को पढ़ाया गया है, जिसके अंदर आप लोगों को आयंस के बारे में बताया गया होगा। वहां पे आपको काफी सारे आयंस याद कराए गए होंगे और अगर आपको नहीं भी याद कराए गए होंगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि मैं आपको खुद आयंस एक बार यहाँ पे याद कराऊंगा चैप्टर के अंदर जब वो काम आएंगे। ठीक है, तो ज्यादा हम बात नहीं कर रहे हैं, अपने मेन टॉपिक पे आते हैं, acid base and salt, chapter number two chemistry का। इस चैप्टर के अंदर हम लोग सबसे पहले तो बच्चों एसिड एंड बेस के बारे में पढ़ेंगे, then हम सॉल्ट के बारे में पढ़ेंगे। ठीक है, मतलब पूरे के पूरे चैप्टर को मैं दो पार्ट में डिवाइड कर रहा हूं। पहले तो मैं आप लोगों को क्या पढ़ाऊंगा, acids एंड बेस, then उसके बाद आप लोगों को क्या पढ़ाऊंगा मैं, सॉल्ट। ठीक है, तो यहाँ पे हम केमिस्ट्री का चैप्टर चालू कर रहे हैं। चैप्टर का हेडिंग क्या है, acids bases and salts. ठीक है, अब जैसा कि मैंने आपको बताया कि इसके अंदर मैं पहले तो आपको क्या पढ़ाऊंगा, acids एंड बेसेस पढ़ाऊंगा। सॉल्ट वाला टॉपिक हम पूरा अलग से लेंगे, क्योंकि सॉल्ट वाला टॉपिक समझने के लिए आपको पहले एसिड का एंड बेस का नॉलेज काफी अच्छे से क्लियर होना चाहिए। ठीक है, तो यहाँ पे अपन इस चैप्टर में सबसे पहले तो किसके बारे में पढ़ेंगे, acids एंड बेसेस के बारे में। ठीक है, पहले तो अपन acids एंड बेसेस का मतलब पूरा ढंग से क्लियर करेंगे, then उसके बाद हम किस पे जाएंगे, सॉल्ट्स के ऊपर जाएंगे। आगे ना बात बच्चों समझ में? ठीक है, तो ये है। तो सबसे पहले तो मैं acids एंड बेसेस के अंदर आज आपको क्या पढ़ाऊंगा, जनरल इंट्रोडक्शन। और जनरल इंट्रोडक्शन के अंदर भी जो टॉपिक हम आज पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे indicators. ठीक है, acids एंड बेसेस का इंट्रोडक्शन नहीं लेंगे आज अपन। आज आप मान के चलिए कि आज अपना जो सबसे पहला जो टॉपिक है वो है indicators. ठीक है, तो समझना यहाँ पे आज जो हमारा पहला टॉपिक है इसके अंदर वो है indicators.
ठीक है, तो समझना, देखो आज का टॉपिक acids एंड बेसिस वाला जो चैप्टर है, इसके अंदर आज जो सबसे पहला टॉपिक जो हम चालू करने वाले हैं वो कौन सा चालू करने वाले हैं, indicators चालू करने वाले हैं। ठीक है, अब बच्चों indicators होते क्या है, डेफिनेशन क्या होती है, सुनना अच्छे से। Substance which indicate substance which indicate acidic or basic nature of acidic or basic nature of any chemical substance any chemical substance any chemical substance are called as are called as indicators are called as indicators। अब देखो बच्चों डेफिनेशन समझते हैं यहाँ पे, देखो सुनना अच्छे से। सबसे पहले तो आपको नाम से ही यहाँ पे पता चल जाएगा indicators. indicators का मतलब क्या होता है, जो कि किसी न किसी चीज को इंडिकेट करते हैं। ठीक है, मतलब ध्यान रखना किसी के नेचर को बताने के लिए यूज में लेना या किसी भी बात को इंडिकेट करने के लिए जो भी हम यूज में लेते हैं वो क्या होते हैं, indicators. तो यहाँ पे आप अच्छे से याद रखना indicators क्या होते हैं, तो कौन सा केमिकल सब्सटेंस, ठीक है, कौन सा केमिकल सब्सटेंस एसिडिक है, कौन सा केमिकल सब्सटेंस बेसिक है, ठीक है, कौन सा केमिकल सब्सटेंस एसिडिक है या फिर कौन सा केमिकल सब्सटेंस बेसिक है, और कोई एक ऐसा केमिकल सब्सटेंस जो कि ना एसिडिक है ना बेसिक है, जिसे हम क्या बोलेंगे, न्यूट्रल। ठीक है, कोई ऐसा केमिकल सब्सटेंस जो कि ना एसिडिक है ना बेसिक है, तो हम उसे क्या बोलेंगे, न्यूट्रल। तो ध्यान रखना केमिकल सब्सटेंस आप मान सकते हो यहाँ पे तीन तरह के नेचर को शो करते हैं, या तो एसिडिक नेचर को, या तो बेसिक नेचर को, या तो फिर मान लो कोई केमिकल सब्सटेंस ना एसिडिक है ना बेसिक है, तो फिर उसका नेचर हम क्या बोलेंगे, न्यूट्रल बोलेंगे। ठीक है, तो आप अच्छे से यहाँ पे ध्यान रखना कि किसी भी केमिकल सब्सटेंस का नेचर बताने के लिए जो सब्सटेंस रेस्पॉन्सिबल होते हैं या यूज किए जाते हैं उनको हम क्या बोलेंगे, indicators. ठीक है, तो indicators की डेफिनेशन हमने क्या दी है यहाँ पे, आप सुनना अच्छे से। ऐसे सब्सटेंस जो कि किसी भी केमिकल सब्सटेंस के एसिडिक या बेसिक नेचर को इंडिकेट करने के लिए यूज में लिए जाते हैं। मतलब आपको जैसे मान लो कोई एग्जांपल दे दिया जाए, आ, आपको मान लो लेमन जूस दे दिया, ठीक है ना, नींबू है ना, पानी है, पानी के अंदर आपको नींबू मिला के दे दिया। अगर आपसे पूछा गया कि आप ये बताओ कि ये जो हमने लेमन जूस बनाया ये एसिडिक है या बेसिक है, तो आप कैसे पता लगाओगे? तो इंडिकेटर की हेल्प से आप उसे पता लगा सकते हो। ठीक है, अभी इंडिकेटर की हेल्प से हम उसे कैसे पता लगा सकते हैं वो अभी बात की बात है, वो मैं अभी आपको आगे समझाऊंगा। अभी मैं आपको केवल और केवल किसका मतलब बता रहा हूं, इंडिकेटर का मतलब बता रहा हूं। ठीक है, तो इंडिकेटर का मतलब क्या होता है? इंडिकेटर का मतलब यह होता है कि आपके पास कोई भी केमिकल सब्सटेंस मौजूद है और आपको ये बताना है कि ये जो केमिकल सब्सटेंस है ये एसिडिक है या फिर बेसिक है। ठीक है, तो ये आप कैसे बता सकते हो? इंडिकेटर की हेल्प से बता सकते हो। और मान लो कोई केमिकल सब्सटेंस ऐसा हुआ जो कि ना एसिडिक है ना बेसिक है, तो फिर उसे हम क्या बोलेंगे? न्यूट्रल। ठीक है, तो ये वाली बात आप अच्छे से याद रखना। और एग्जाम्पल लेते हैं, मान लो जैसे मान लो आ, आपको पानी दिया और पानी के अंदर मान लो कि आ, नमक मिला दिया। ठीक है, तो नमक का आपको नेचर बताना है। पानी के अंदर जब आपको नमक मिला देंगे तो सॉल्ट सॉल्यूशन तैयार हो जाएगा और इस सॉल्ट सॉल्यूशन का आपको क्या आइडेंटिफाई करना है? नेचर आइडेंटिफाई करना है कि ये सॉल्ट सॉल्यूशन एसिडिक होगा, बेसिक होगा या फिर न्यूट्रल होगा। कैसे पता लगाओगे? By using indicator. ठीक है, आप क्या करोगे, जो सॉल्ट सॉल्यूशन होगा उस सॉल्ट सॉल्यूशन के अंदर इंडिकेटर को क्या कर दोगे? मिक्स कर दोगे। ठीक है, और फिर वो इंडिकेटर वहां पे इंडिकेट करेगा। उसका एक तरीका होता है, वो मैं आपको आगे सिखाऊंगा कि इंडिकेटर किस तरीके से वहां पे सॉल्ट सॉल्यूशन के नेचर को हमें बताएगा कि वो एसिडिक है, बेसिक है या फिर न्यूट्रल है। ठीक है, तो आपको I think आ गई होगी अब तक तो इंडिकेटर की डेफिनेशन समझ में। एक बार और बिल्कुल इजी लैंग्वेज में समझा रहा हूं, अच्छे से सुनना बच्चों। इंडिकेटर का मतलब क्या होता है? तो इंडिकेटर उन सब्सटेंस को कहा जाता है जो कि किसी भी केमिकल सब्सटेंस के एसिडिक, बेसिक या न्यूट्रल नेचर को बताने के लिए यूज में लिए जाते हैं। याद रखना, मेन तो हमने यहाँ पे दो नेचर लिखे, एक तो एसिडिक और बेसिक। अगर मान लो कोई केमिकल सब्सटेंस ऐसा हुआ जो कि ना एसिडिक एसिडिक नेचर को शो करता है ना बेसिक नेचर को शो करता है, तो ऑटोमेटिकली आप उसका नेचर क्या बता दोगे? न्यूट्रल बता दोगे। ठीक है, तो ध्यान रखना कोई भी सब्सटेंस एसिडिक नेचर का है, बेसिक नेचर का है या न्यूट्रल नेचर का है, तो आप ये कैसे पता लगाओगे? With the help of indicator. Indicator की हेल्प से कैसे पता लगाते हैं वो अभी बात की बात है। बाकी आपको इंडिकेटर का मतलब आ जाना चाहिए अब तक समझ में कि जैसे मान लो हमने पानी लिया और पानी के अंदर हमने क्या मिला दिया? लेमन जूस मिला दिया, है ना। पानी के अंदर हमने क्या मिला दिया? लेमन मिला दिया। अब ये जो बनेगा जूस उसे अपन क्या बोलेंगे? लेमन जूस। ठीक है, अब आपको ये बताना है कि ये जो लेमन जूस है ये एसिडिक है, बेसिक है या न्यूट्रल है। जैसे मैंने आपको बता दिया कि चलो लेमन जूस जो है वो एसिडिक होता है। अब ये कैसे बताया, है ना, लेमन जूस जो होता है वो एसिडिक नेचर का होता है, तो ये कैसे बताया? तो ध्यान रखना उसके लिए हम क्या यूज में लेते हैं? इंडिकेटर यूज में लेते हैं। ठीक है, इंडिकेटर अपने वो सब्सटेंस होता है जो कि हमें किसी भी केमिकल सब्सटेंस के एसिडिक, बेसिक या न्यूट्रल नेचर के बारे में बताता है। ठीक है, तो आगे होगी अब तक तो आपको डेफिनेशन समझ में, तो ये आप अच्छे से याद रखना indicators. अब आगे देखो, बच्चों कितने टाइप के इंडिकेटर पढ़ेंगे अपन यहाँ पे? दो टाइप के, ठीक है। indicators जो है वो हम यहाँ पे दो टाइप के स्टडी करेंगे। नंबर वन हम यहाँ पे पढ़ेंगे कलर indicators। नंबर वन हम यहाँ पे कौन से पढ़ेंगे? Colour indicators. And number two हम यहाँ पे पढ़ेंगे ऑलफैक्ट्री indicators. नंबर टू हम यहाँ पे पढ़ेंगे ऑलफैक्ट्री indicators, ठीक है। ये दो तरह के indicators अपन यहाँ पे पढ़ेंगे। एक तो हम पढ़ेंगे यहाँ पे कलर indicators और एक हम यहाँ पे पढ़ेंगे ऑलफैक्ट्री indicators. एक एक करके मैं आप दोनों को एक एक करके दोनों को डिस्क्राइब करूंगा मैं आपके सामने। पहले मैं आपको दोनों का इंट्रो दे देता हूं, ठीक है। पहले तो अपन यहाँ पे क्या करते हैं, दोनों का इंट्रो ले लेते हैं। इंट्रो लेने के बाद then एक एक को पूरा डिटेल में डिस्कस करेंगे, ठीक है, समझना अच्छे से। पहले तो आपको दोनों का इंट्रो दे रहा हूं मैं। सबसे पहले तो कलर इंडिकेटर क्या होता है, ठीक है ना। कलर इंडिकेटर का मतलब क्या होता है, सुनना अच्छे से। मान लो कोई एक इंडिकेटर है, ठीक है ना, एक इंडिकेटर लिया अपन ने, एग्जाम्पल लेंगे अपन इंडिकेटर के काफी सारे। तो मान लो एक इंडिकेटर लिया अपन ने, इंडिकेटर भी एक सब्सटेंस होता है, ठीक है। तो हमने एक इंडिकेटर ले लिया। अब इस इंडिकेटर को हमने किसमें डाला, एसिड में या फिर बेस में। इस इंडिकेटर को हमने किसमें डाला, एसिड में या फिर बेस में। तो ये क्या करेगा, उसके साथ एसिड के साथ या बेस के साथ अपने कलर को क्या कर लेगा, चेंज कर लेगा। मतलब इंडिकेटर का खुद का भी एक कलर होगा, ठीक है, और वो क्या करेगा, एसिड के साथ या बेस के साथ अपने कलर को क्या कर लेगा, चेंज कर लेगा। और उस कलर के बेसिस पे हमें बताना होता है कि ये एसिड है या फिर बेस है, है ना। हमें क्या होता है, एक्चुअली indicators के कलर पता होते हैं और हमें यह भी पता होता है कि ये इंडिकेटर एसिड के साथ क्या कलर देने वाला है और बेस के साथ क्या कलर देने वाला है। तो जब आप इंडिकेटर को एसिड के अंदर मिलाओगे तो कलर आपको ऑलरेडी पता होना चाहिए कि ये जो इंडिकेटर है ये इस एसिड के साथ क्या कलर देने वाला है, ठीक है। मान लो आपको ये पता है कि इंडिकेटर एसिड के साथ रेड कलर देने वाला है, कोई भी एक इंडिकेटर लिया आपने और आपको ये पता है कि ये इंडिकेटर एसिड के साथ क्या कलर देगा, रेड, और बेस के साथ क्या कलर देगा, मान लो येलो। तो आप क्या करोगे, मान लो एक आपको कंटेनर दे दिया, उसके अंदर लेमन जूस भरा हुआ है और आपसे पूछा गया कि ये जो लेमन जूस है ये एसिडिक नेचर का है या बेसिक नेचर का है, आप बताओ। तो आप क्या करोगे, उस इंडिकेटर को सीधा लेमन जूस में मिला दोगे।
है ना, उस इंडिकेटर को किसमें मिला दोगे? सीधा लेमन जूस में। अब जैसे ही आप लेमन जूस में मिलाओगे उसे, अब लेमन जूस जो है, जैसे ही आप लेमन जूस में आप उसे मिलाओगे, लेमन जूस जो होगा वो उसके साथ क्या कलर दे देगा? रेड कलर, ठीक है। जैसे ही आप लेमन जूस में इंडिकेटर को मिलाओगे, इंडिकेटर सीधा लेमन जूस के साथ क्या कलर देगा? Red colour. इसका मतलब लेमन जूस कौन से नेचर का हो गया? एसिडिक नेचर का, ठीक है। और एग्जाम्पल लेता हूं मैं, जैसे देखना इधर, मान लो ये हमने टेस्ट ट्यूब ली है, ठीक है ना, ये हमने टेस्ट ट्यूब ली। अब इस टेस्ट ट्यूब के अंदर हमने मान लो क्या भर दिया? सोप सॉल्यूशन, सोप सॉल्यूशन, पानी लिया और पानी के अंदर हमने साबुन को डिसॉल्व कर दिया और क्या बना लिया? सोप सॉल्यूशन बना लिया, इसमें ले लिया हमने, ठीक है। अब आपको यहाँ पे बताना है कि ये जो सोप सॉल्यूशन है ये एसिडिक नेचर का होगा या फिर बेसिक नेचर का होगा, ठीक है। ये जो सोप सॉल्यूशन है यहाँ पे, ये सोप सॉल्यूशन यहाँ पे एसिडिक नेचर का होगा या फिर बेसिक नेचर का होगा, ये आपको बताना है। तो देखो क्या करोगे आप, इसमें कलर इंडिकेटर डाल दो, कलर इंडिकेटर, है ना। अब आपको ये पता होना चाहिए कि ये जो कलर इंडिकेटर है ये एसिड के साथ क्या कलर देगा और बेस के साथ क्या कलर देगा। मान लो कि ये जो कलर इंडिकेटर है ये एसिड के साथ क्या कलर देता है? रेड, और बेस के साथ ये क्या कलर देता है? येलो। बेस के साथ ये क्या कलर देता है? येलो, ठीक है। अब आपने जैसे इस कलर इंडिकेटर को किसमें डाला? सोप सॉल्यूशन में। जैसे ही आपने कलर इंडिकेटर को किसमें डाला? सोप सॉल्यूशन में, तो यहां पे कलर क्या हो गया? येलो, ठीक है। यहाँ पे कलर क्या हो गया? येलो। तो आप इसकी हेल्प से यहाँ पे बता सकते हो कि ये जो सोप सॉल्यूशन होगा वो कौन से नेचर का होगा? बेसिक नेचर का होगा। आया नहीं आया आपको समझ में? ठीक है। तो आप ये अच्छे से याद रखना कि जो कलर इंडिकेटर होते हैं, कलर इंडिकेटर क्या होते हैं, सुनना अच्छे से बच्चों। कलर इंडिकेटर उन इंडिकेटर को कहा जाता है जो कि एसिड या बेसिक, एसिडिक या बेसिक नेचर को कैसे बताते हैं? By change in their colour, अपने कलर को चेंज करके। वो एसिड के साथ भी अपने कलर को चेंज कर सकते हैं या फिर बेस के साथ भी अपने कलर को चेंज कर सकते हैं। हमें इंडिकेटर के कलर के बारे में पहले पता होना चाहिए कि इंडिकेटर एसिड के साथ क्या कलर देगा और बेस के साथ क्या कलर देगा। उसके बेसिस पे हम वहां पे नेचर को क्या करेंगे? आइडेंटिफाई करेंगे। जैसे कि मान लो मुझे एक इंडिकेटर दिया गया और मुझे ऑलरेडी पता था कि ये जो इंडिकेटर है ये एसिड के साथ क्या कलर देगा? रेड, और बेस के साथ क्या कलर देगा? येलो। ये मुझे पहले से पता होना चाहिए, ठीक है।
अब मुझे कोई भी आप सब्सटेंस दे दो और उस सब्सटेंस का नेचर आइडेंटिफाई करने के लिए बोलो कि ये एसिडिक नेचर का होगा या बेसिक नेचर का होगा। जैसे कि मैंने क्या लिया यहाँ पे सोप सॉल्यूशन, एक टेस्ट ट्यूब ली मैंने, उसमें पानी लिया और उसमें से उसमें थोड़ा सा साबुन घोल दिया, तो सोप सॉल्यूशन तैयार हो गया। अब मुझे यहाँ पे ये बताना है कि ये जो सोप सॉल्यूशन है ये एसिडिक नेचर का है या फिर बेसिक नेचर का है, ठीक है। तो इसको मैं कैसे बताऊंगा, तो कलर इंडिकेटर जो होगा जिसके बारे में मुझे ऑलरेडी नॉलेज है, इसको मैं किसमें मिला दूंगा, सोप सॉल्यूशन में मिला दूंगा। अब मान लो कि जैसे ही मैंने उसे सोप सॉल्यूशन में मिलाया, सोप सॉल्यूशन येलो कलर का हो गया। कौन से कलर का हो गया सोप सॉल्यूशन? येलो कलर का हो गया। मुझे ऑलरेडी पता था कि ये इंडिकेटर बेस के साथ येलो कलर देगा, तो इसकी हेल्प से मैं क्या बता सकता हूं कि सोप सॉल्यूशन कौन से कलर, कौन से नेचर का होगा, बेस नेचर का होगा। तो आ गया बच्चों ये समझ में आप लोगों को, ठीक है, है ना। तो ये अच्छे से याद रखना। एक एग्जाम्पल और ले लेता हूं मैं इसका। जैसे कि मान लो यहां पे मैंने इसकी बजाय, है ना, इसकी बजाय टेस्ट ट्यूब के अंदर मैंने क्या भरा, लेमन जूस, ठीक है ना। इसकी बजाय मैंने टेस्ट ट्यूब के अंदर क्या भर दिया, लेमन जूस भर दिया। अब देखो इधर, जैसे ही मैं इसके अंदर कलर इंडिकेटर मिलाता हूं, मान लो ये कौन सा कलर देता है यहाँ पे, red. Lemon juice acidic nature का होता है, ये मैं आपको पहले बता देता हूं। तो ये लेमन जूस के साथ क्या कलर देगा, रेड। और आपको जैसे ही यहाँ पे लेमन जूस के साथ रेड कलर मिलेगा, आप डायरेक्ट यहाँ पे बता सकते हो कि लेमन जो होगा, लेमन जूस वो कौन से नेचर का होगा, एसिडिक नेचर का होगा, ठीक है। तो कलर इंडिकेटर की हेल्प से हम इस तरह से बताते हैं कि कोई सा भी सब्सटेंस, कोई सा भी केमिकल सब्सटेंस एसिडिक नेचर का है या फिर बेसिक नेचर का है। आगे आपको ये समझ में, ठीक है ना। तो आप फटाफट इसका स्क्रीनशॉट ले लो, देख लो इसे एक बार। हाँ तो बच्चों अब नेक्स्ट आता है देखो ऑलफैक्ट्री indicators, ठीक है। कलर indicators हो गया होगा आप लोगों को क्लियर। अब ऑलफैक्ट्री indicators पे आते हैं, ठीक है ना। देखना यहाँ पे, सुनना, ऑलफैक्ट्री indicators की डेफिनेशन क्या होती है, ठीक है। सबसे पहले तो आप इसमें यह ध्यान रखना, वर्ड का मतलब देखते हैं अपन यहाँ पे। बच्चों जो ऑलफैक्ट्री जो वर्ड है ना, ये कहां से आया एक्चुअली, ऑलफैक्शन से। ऑलफैक्ट्री वर्ड कहां से आया, ऑलफैक्शन से, ठीक है ना। ऑलफैक्ट्री जो वर्ड है ये कहां से आया, ऑलफैक्शन से। और ऑलफैक्शन जो शब्द है इसका मतलब क्या होता है, स्मेल, ठीक है। ऑलफैक्शन जो वर्ड है इसका मतलब क्या होता है, स्मेल। ये याद रखना सबसे पहले तो आपको ये वाली बात अच्छे से समझ में आनी चाहिए, ठीक है। ऑलफैक्ट्री इंडिकेटर क्या होते हैं, तो सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि यहाँ पे ऑलफैक्ट्री का मीनिंग होता क्या है। बच्चों ऑलफैक्ट्री वर्ड कहां से आया, ऑलफैक्शन से। और ऑलफैक्शन का मतलब क्या होता है, स्मेल होता है, ठीक है। तो यहाँ पे इनकी डेफिनेशन क्या बनती है ये सुनना आप अच्छे से। देखो इधर हमने यहाँ पे क्या देखा था, कि जो कलर इंडिकेटर होते हैं, ये कलर इंडिकेटर एसिड या बेस के साथ अपने कलर को चेंज करते हैं। ठीक है, कलर इंडिकेटर जो होते हैं वो एसिड या बेस के साथ क्या करते हैं, अपने कलर को चेंज कर लेते हैं और उन कलर की हेल्प से हम पता लगाते हैं कि ये जो सब्सटेंस है ये एसिडिक होगा या बेसिक होगा। आगे समझ में? कलर इंडिकेटर क्या होते हैं, तो ये वो इंडिकेटर होते हैं जो कि एसिड या बेस के साथ अपने कलर को चेंज करते हैं और कलर के बेसिस पे हम पता लगाते हैं कि ये जो सब्सटेंस है वो एसिडिक होगा या फिर बेसिक होगा। ये किसको चेंज करेंगे, स्मेल को। ठीक है, मतलब ये जो इंडिकेटर होते हैं ये इंडिकेटर क्या करते हैं, एसिड के साथ या फिर बेस के साथ अपनी स्मेल को चेंज करते हैं। ठीक है ना, अपनी स्मेल को चेंज करते हैं और उस स्मेल के बेसिस पे हमें पता लगाना होता है कि ये जो होगा ये एसिडिक होगा या फिर बेसिक होगा। ठीक है, ये ध्यान रखना। मान लो कोई भी आपने सब्सटेंस लिया जिसके अंदर आपको स्मेल आ रही है, ठीक है ना, मान लो कोई भी आपने सब्सटेंस लिया जिसके अंदर आपको क्या आ रही है, स्मेल आ रही है, और जैसे ही आपने क्या किया उसके अंदर इंडिकेटर मिलाया, उसके अंदर आपने क्या मिला दिया, इंडिकेटर मिला दिया और उसकी स्मेल क्या हो गई, गायब हो गई। ठीक है, उसकी स्मेल क्या हो गई, गायब हो गई। तो फिर वहां पे वो कौन सा इंडिकेटर था, ऑल्फैक्टरी इंडिकेटर। ये ध्यान रखना, इसको मैं बाद में डिटेल में काफी अच्छे से समझाऊंगा, अभी आपको इतने आसानी से समझ में नहीं आएगा ये, कम से कम इसके अपन तीन चार एग्जाम्पल लेंगे इंडिकेटर के साथ। बाकी आप जनरल प्रिंसिपल याद रखो। जनरल प्रिंसिपल क्या होता है ऑल्फैक्टरी इंडिकेटर का? ऑल्फैक्टरी शब्द कहां से आया, ऑल्फैक्शन से, और ऑल्फैक्शन का मतलब क्या होता है, स्मेल होता है। मतलब ये ऐसे इंडिकेटर होते हैं जो कि एसिड या फिर बेस के साथ अपनी स्मेल को क्या करते हैं, चेंज करते हैं। ठीक है ना, तो ये ऐसे इंडिकेटर है जो कि एसिड के साथ या फिर बेस के साथ अपने स्मेल को क्या करेंगे, चेंज करेंगे, और उस स्मेल के बेसिस पे अपन यहाँ पे पता लगाएंगे कि वो जो गिवन सब्सटेंस था वो एसिडिक नेचर का था या फिर बेसिक नेचर का था। ठीक है, इसके एग्जाम्पल मैं आपको आगे अच्छे से पढ़ाऊंगा। तो अब यहाँ पे अपन इन दोनों इंडिकेटर को एक एक करके डिटेल में स्टडी करेंगे। पहले अपन कौन से इंडिकेटर पढ़ेंगे, कलर इंडिकेटर, और फिर पढ़ेंगे अपन olfactory indicator. Question point of view से देखा जाए तो क्वेश्चन पॉइंट ऑफ व्यू से क्या इंपॉर्टेंट है, कलर इंडिकेटर। आपके कोर्स में सबसे ज्यादा यही पूछे जाते हैं क्वेश्चन, इससे काफी ज्यादा आते हैं, तो आप इसको अच्छे से समझना। ठीक है बच्चों, देख लो आप इन्हें एक बार, स्क्रीनशॉट ले सकते हो आप। हाँ तो बच्चों, अब यहाँ पे अपन क्या करेंगे, दोनों तरह के इंडिकेटर को बिल्कुल अलग अलग डिस्कस करेंगे। ठीक है ना।
तो अब अपन सबसे पहले यहाँ पे पढ़ेंगे कलर इंडिकेटर, और कलर इंडिकेटर के बाद then हम क्या पढ़ेंगे, ऑल्फैक्टरी इंडिकेटर। ठीक है, तो अपन यहाँ पे सबसे पहले कलर इंडिकेटर चालू करते हैं। ठीक है ना, तो यहाँ पे अपन नंबर वन पढ़ने वाले हैं colour indicators. Colour indicators definition तो मैं आपको समझा चुका हूं, लेकिन एक बार और आप समझो और एक बार ध्यान रखना। देखो बिल्कुल रिलैक्स होके, बिल्कुल आप एक तरह से ही मान के चलो कि अपनी डेली लाइफ के पार्ट के हिसाब से समझो, क्योंकि बिल्कुल नॉर्मल बात बोली है अपन ने। कलर इंडिकेटर क्या होते हैं? तो आपको मान लो कोई भी केमिकल सब्सटेंस है, उस केमिकल सब्सटेंस के बारे में बताना है कि ये एसिडिक नेचर का है या बेसिक नेचर का है। ठीक है, किसको यूज करके? कलर इंडिकेटर को यूज करके। तो जो कलर इंडिकेटर जो होगा वो कलर इंडिकेटर उस केमिकल सब्सटेंस के एसिडिक या बेसिक नेचर को कैसे बताएगा? तो आप क्या करोगे, वो जो केमिकल सब्सटेंस आपको दिया गया है उसके अंदर क्या करोगे, कलर इंडिकेटर को मिला दोगे। और जैसे ही आप उसके अंदर कलर इंडिकेटर को मिलाओगे, वो कलर इंडिकेटर क्या करेगा, एसिडिक या बेसिक सब्सटेंस के साथ अपने कलर को क्या कर लेगा, चेंज कर लेगा। ठीक है, जैसे ही आप सब्सटेंस के अंदर कलर इंडिकेटर को मिलाओगे तो वो जो कलर इंडिकेटर होगा वो उस केमिकल सब्सटेंस के अंदर जाते से ही अपने कलर को क्या कर लेगा, चेंज कर लेगा, जिसके हेल्प से आप ये बता सकते हो कि वो जो सब्सटेंस है वो एसिड है या फिर बेस है। आई नहीं बात समझ में? ठीक है ना, अगर अभी भी नहीं आई हो तो अब बिल्कुल डिटेल में पढ़ाऊंगा मैं आपको, अच्छे से सुनना। क्या होते हैं कलर इंडिकेटर? तो ध्यान रखना, indicators indicators which change their color, which change their color, which change their color when they put, when they put into acid, when they put into acid or base. याद रखना बच्चों, ऐसे इंडिकेटर जो कि अपने कलर को चेंज कर लेते हैं कब, जब वो एसिड या बेस के अंदर क्या किए जाते हैं, पुट किए जाते हैं। मतलब जैसे ही आप इंडिकेटर को एसिड के अंदर या बेस के अंदर पुट करोगे, डालोगे, तो ध्यान रखना वो इंडिकेटर अपने कलर को क्या कर लेगा, चेंज कर लेगा। और इस कलर चेंज की हेल्प से ही आप वहां पे क्या बताओगे, एसिडिक या फिर बेसिक नेचर ऑफ सब्सटेंस। ठीक है, तो यहाँ पे आप अच्छे से याद रखना कलर इंडिकेटर क्या होते हैं। तो कलर इंडिकेटर वो इंडिकेटर होते हैं जिनको जैसे ही आप एसिड में डालोगे या फिर बेस में डालोगे तो वहां पे डालने के बाद वो अपने कलर को क्या कर लेंगे, चेंज कर लेंगे। ठीक है, उनको हम क्या बोलेंगे, कलर इंडिकेटर बोलेंगे। अब देखो इधर बच्चों, कलर इंडिकेटर हम दो टाइप के पढ़ेंगे।
ठीक है, कलर इंडिकेटर हम यहाँ पे दो टाइप के पढ़ेंगे। सबसे पहले तो अपन पढ़ेंगे यहाँ पे number one artificial artificial colour indicators, artificial colour indicators, और दूसरे हम पढ़ेंगे natural colour indicators, natural colour indicators. क्या होता है उसका मतलब? देखो इधर, आर्टिफिशियल का मतलब मैन मेड, जो कि ह्यूमन ने खुद ने बनाए हैं, ठीक है। तो आर्टिफिशियल कलर इंडिकेटर तो क्या हो जाएंगे? Man made indicators, man made indicators मतलब ऐसे इंडिकेटर जो कि हमने खुद ने बनाए हैं, ठीक है। और नेचुरल कलर इंडिकेटर का मतलब क्या होता है? Natural substance, natural substance, natural substance which act as which act as indicator, मतलब ऐसे कुछ नेचुरल सब्सटेंस जो कि हमें नेचर से मिले हैं और जो कि किसकी तरह काम करते हैं, इंडिकेटर की तरह काम करते हैं। तो आगे बच्चों समझ में, ठीक है ना। यहाँ पे आप अच्छे से याद रखना कि जो कलर इंडिकेटर है वो दो टाइप के हैं, ठीक है ना। एक तो आर्टिफिशियल कलर इंडिकेटर, तो ये तो वो कलर इंडिकेटर है जो कि मैन मेड है, मतलब ह्यूमन ने खुद ने बनाए हैं, ठीक है। और ये वो कलर इंडिकेटर है नेचुरल कलर इंडिकेटर जो कि हमें किससे मिले हैं, नेचर से मिले हैं। एग्जाम्पल क्या क्या लेंगे अपन, तो देखना अच्छे से। आर्टिफिशियल कलर इंडिकेटर ये तो हम दो पढ़ेंगे, कौन कौन से पढ़ेंगे? तो एक तो हम पढ़ेंगे मिथाइल ऑरेंज, ठीक है, एक तो हम कौन सा पढ़ेंगे, मिथाइल ऑरेंज, और मिथाइल ऑरेंज के बाद एक अपन पढ़ेंगे फिनोलेफ्थेलिन, मतलब फिनोफ्थेलिन। स्पेलिंग आप थोड़ी सी याद रखना इसकी, है ना, एल साइलेंट है बीच में, तो फिनोफ्थेलिन, ठीक है। तो यहाँ पे आपके दो आर्टिफिशियल कलर इंडिकेटर है, एक तो है मिथाइल ऑरेंज और एक है फिनोफ्थेलिन। और नेचुरल कलर इंडिकेटर आप कौन कौन से पढ़ोगे, तो एक तो आप पढ़ोगे लिटमस सॉल्यूशन, ठीक है, एक आप पढ़ोगे टर्मरिक, एक आप पढ़ोगे flower of flower of hydrangea, flower of hydrangea, और एक आप पढ़ोगे Leaf extract, leaf extract of red cabbage, of red cabbage. ठीक है बच्चों, तो यहाँ पे आप अच्छे से याद रखना, दो तो अपन पढ़ेंगे आर्टिफिशियल कलर इंडिकेटर। कौन कौन से पढ़ेंगे? तो एक तो अपन पढ़ेंगे मिथाइल ऑरेंज और एक पढ़ेंगे अपन फिनोफ्थेलिन, और अपन चार पढ़ेंगे नेचुरल कलर इंडिकेटर। ठीक है, नेचुरल कलर इंडिकेटर अपन कौन कौन से पढ़ेंगे? तो यहाँ पे अपन नेचुरल कलर इंडिकेटर पढ़ेंगे चार। एक तो अपन पढ़ेंगे लिटमस सॉल्यूशन, एक अपन पढ़ेंगे टर्मरिक, एक अपन पढ़ेंगे फ्लावर ऑफ हाइड्रेंजिया और एक अपन पढ़ेंगे leaf extract of red cabbage. ठीक है, तो आप फटाफट स्क्रीनशॉट ले लो इसका, चारों का। हाँ तो बच्चों, अब देखना यहाँ पे हम आर्टिफिशियल कलर इंडिकेटर और नेचुरल कलर इंडिकेटर दोनों को बिल्कुल अलग अलग पढ़ेंगे। तो आज हम पढ़ेंगे सबसे पहले आर्टिफिशियल कलर इंडिकेटर। ठीक है, तो देखो अच्छे से, पहला आता है artificial artificial colour indicators, artificial colour indicators, artificial colour indicators. ठीक है, अब देखो यहां पे मैंने आपको क्या बताया कि ये जो कलर इंडिकेटर होते हैं, इस कलर इंडिकेटर की हेल्प से आप किसी भी केमिकल सब्सटेंस के एसिडिक या बेसिक नेचर को बता सकते हो। आपको सिंपल क्या करना है, सब्सटेंस लेना है, उसके अंदर इंडिकेटर मिला देना है। अब ये जो इंडिकेटर होगा, ये इंडिकेटर उस सब्सटेंस के साथ क्या चेंज करेगा, कलर। अब आपको ये नॉलेज पहले से होनी चाहिए कि ये इंडिकेटर एसिड के साथ क्या कलर देने वाला है और बेस के साथ क्या कलर देने वाला है, तभी तो पहचानोगे आप। ठीक है, तभी आपको आपको पहचान में आएगा कि ये एसिडिक होगा या बेसिक होगा, है ना। और एक कंडीशन और मैंने आपको बताई है, न्यूट्रल कंडीशन। यदि मान लो कोई केमिकल सब्सटेंस ना एसिड हुआ ना बेस हुआ, तो फिर वो क्या होगा, न्यूट्रल होगा। तो इंडिकेटर किस तरह से एसिड, बेस और न्यूट्रल, इन तीनों नेचर के बारे में बताएगा, हम यहाँ पे ये देखेंगे। ठीक है, मतलब हम यहाँ पे क्या करेंगे, जो कलर इंडिकेटर होगा ना, उस कलर इंडिकेटर को यूज करके किसी भी केमिकल सब्सटेंस के एसिडिक नेचर को, बेसिक नेचर को या फिर न्यूट्रल नेचर को इंडिकेट करेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे अपन ने, मैंने आपको बता दिया कि दो तरह के आर्टिफिशियल कलर इंडिकेटर हमें पढ़ने, एक तो मिथाइल ऑरेंज और एक फिनोफ्थेलिन। तो एक एक करके दोनों को डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले तो मैं यहाँ पे ले रहा हूं फिनोफ्थेलिन, ठीक है ना, फिनोफ्थेलिन।
ठीक है, चलो सुनो इधर। अब ये देखो आपको कैसे याद रखना है, बिल्कुल सिंपल तरीके से समझाऊंगा, ढंग से समझना। बच्चों एक तो आपको इंडिकेटर का खुद का कलर याद होना चाहिए, तभी तो जाके वो कलर चेंज करेगा, तभी तो पहचान पाओगे आप। तो एक तो इंडिकेटर को, इंडिकेटर का आपको खुद का कलर याद होना चाहिए, मतलब इंडिकेटर का खुद का कलर क्या है। ठीक है, तो फिनोफ्थेलिन की अगर मैं बात करूं तो फिनोफ्थेलिन जो होता है ये कलरलेस होता है। कलरलेस मतलब कोई कलर नहीं है इसका, ठीक है ना, ये कलरलेस होता है। अब आपको ये पता होना चाहिए कि ये न्यूट्रल सॉल्यूशन के साथ क्या कलर देगा, मतलब न्यूट्रल सब्सटेंस के साथ क्या कलर देगा, एसिडिक सब्सटेंस के साथ क्या कलर देगा और बेसिक सब्सटेंस के साथ क्या कलर देगा। ठीक है, ये ध्यान रखना। आपको यहाँ पे ये पता होना चाहिए कि फिनोफ्थेलिन का सबसे पहले कलर क्या होता है। फिनोफ्थेलिन का कलर होता है कलरलेस, मतलब ये कोई कलर का नहीं होता। अब आपको ये पता होना चाहिए कि ये कलरलेस है। अब एक बात आप अच्छे से याद रखना, इंडिकेटर जो होते हैं, इंडिकेटर न्यूट्रल के साथ तो कभी कलर चेंज करते ही नहीं है। वो कलर चेंज करेंगे तो वो या तो एसिड के साथ करेंगे या तो बेस के साथ करेंगे, न्यूट्रल के साथ तो कभी कलर चेंज होगा ही नहीं। आ गई बात समझ में? तो आपको यहाँ पे इंडिकेटर का कलर याद रखना है और आप दिमाग में ये वाली बात सेट कर लेना कि जो इंडिकेटर होगा वो न्यूट्रल के साथ कलर को चेंज करेगा ही नहीं। वो किसके साथ कलर को चेंज करेगा? तो वो कलर को चेंज करेगा या तो एसिड के साथ या तो फिर बेस के साथ। ठीक है, तो सुनो यहाँ पे फिनोफ्थेलिन न्यूट्रल के साथ कलरलेस रहेगा, न्यूट्रल के साथ क्या रहेगा ये कलरलेस। इसका मतलब क्या है, यदि अगर आपने फिनोफ्थेलिन को किसी न्यूट्रल सब्सटेंस के अंदर मिला दिया, मतलब कोई एक ऐसा सब्सटेंस है जो कि न्यूट्रल नेचर का है, आपको पता लगाना है कि ये न्यूट्रल है, तो आप क्या करोगे, उसमें फिनोफ्थेलिन डालोगे और फिनोफ्थेलिन जो होगा ये कलरलेस होगा। और आप याद रखना कि इंडिकेटर कभी भी न्यूट्रल सब्सटेंस के साथ अपने कलर को चेंज नहीं करते। ठीक है, तो एग्जाम्पल मैं लेता हूं, जैसे सुनना अच्छे से। एग्जाम्पल मैंने लिया वाटर, ठीक है, वाटर, या फिर वाटर की बजाय मैं थोड़ा और अच्छा एग्जाम्पल लेता हूं, सॉल्ट सॉल्यूशन। सॉल्ट सॉल्यूशन, ठीक है, सॉल्ट सॉल्यूशन, ये मैंने एग्जाम्पल लिया यहाँ पे। तो ये मैंने टेस्ट ट्यूब ली और इस टेस्ट ट्यूब के अंदर मैंने क्या भर दिया, सॉल्ट सॉल्यूशन भर दिया। ठीक है, अब मैंने इसके अंदर क्या डाला, फिनोफ्थेलिन, फिनोफ्थेलिन।
जो कि क्या होता है, कलरलेस होता है। ठीक है, क्या होता है ये, कलरलेस होता है। अब जैसे ही मैं इसको सॉल्ट सॉल्यूशन में डालूंगा, ये ध्यान रखना सॉल्ट सॉल्यूशन में भी कलरलेस ही रहेगा, रिमेन्स कलरलेस, मतलब no change in colour, no change in colour, colour में कोई चेंज नहीं आएगा। इसका मतलब मैं डायरेक्ट क्या बोल सकता हूं कि जो सॉल्ट सॉल्यूशन है, सॉल्ट सॉल्यूशन यहाँ पे क्या होगा, न्यूट्रल होगा। ठीक है, जो सॉल्ट सॉल्यूशन होगा, सॉल्ट सॉल्यूशन यहाँ पे क्या होगा, न्यूट्रल होगा। आगे बच्चों एग्जाम्पल नंबर वन समझ में, तो आप अच्छे से याद रखना कि कोई भी इंडिकेटर न्यूट्रल के साथ अपने कलर को कभी चेंज नहीं करता। तो फिनोफ्थेलिन जो होता है वो कलरलेस होता है, ठीक है, और ध्यान रखना सॉल्ट सॉल्यूशन जो होता है वो न्यूट्रल नेचर का होता है, तो जब आप फिनोफ्थेलिन को उसमें डालोगे तो उसका कलर चेंज नहीं होगा। ठीक है, ये याद रखना, वहां पे भी कलरलेस कंडीशन ही रहेगी। अब इसके बाद बात आती है एसिड के साथ और बेस के साथ। एसिड के साथ ये क्या कलर देता है और बेस के साथ ये क्या कलर देता है, सुनना अच्छे से। देखो इधर एसिडिक सब्सटेंस के अंदर मिलाने पे क्या होगा। अब देखो यहाँ पे काफी मतलब आप मान सकते हो कि दुविधा आने वाली है, ढंग से देखना। एक बात आप अच्छे से याद रखना कि जो फिनोफ्थेलिन है वो एसिडिक सब्सटेंस के अंदर भी कलरलेस ही रहेगा। ठीक है, जो फिनोफ्थेलिन जो होता है वो एसिडिक सब्सटेंस के अंदर भी क्या रहेगा, कलरलेस ही रहेगा। ये सबसे बड़ी दिक्कत है यहाँ पे। मतलब फिनोफ्थेलिन जो होता है ना, आप उसको एक अच्छा इंडिकेटर नहीं बोल सकते हो। अच्छा इंडिकेटर क्यों नहीं बोल सकते हो? क्योंकि फिनोफ्थेलिन के हेल्प से आप न्यूट्रल और एसिड के बीच में कभी डिस्टिंग्विश नहीं कर सकते हो। फिनोफ्थेलिन कलरलेस होता है। मैंने अभी आपको बोला कि कोई भी इंडिकेटर न्यूट्रल के साथ अपने कलर को चेंज नहीं करेगा, तो फिनोफ्थेलिन जो होगा वो न्यूट्रल के साथ कौन सा कलर देगा, कलरलेस, मतलब न्यूट्रल के साथ वो कलरलेस रहेगा और वो एसिड के साथ भी कलरलेस रहता है। तो सबसे बड़ी दिक्कत ये होती है फिनोफ्थेलिन को यूज करने की कि फिनोफ्थेलिन की हेल्प से आप न्यूट्रल और एसिडिक नेचर के बीच में डिस्टिंग्विश नहीं कर सकते, तो अपन इसे एक अच्छा इंडिकेटर नहीं बता सकते। ठीक है, तो ये आप अच्छे से याद रखना कि ये एसिडिक सब्सटेंस के साथ भी क्या रहेगा, कलरलेस। ठीक है ना, और इसकी हेल्प से by using this indicator, by using this indicator we cannot distinguish, we cannot distinguish, we cannot distinguish Acidic and neutral substance. Acidic और न्यूट्रल सब्सटेंस को आप डिस्टिंग्विश नहीं कर सकते, है ना। और ये इसका सबसे आ, आप मान सकते हो सबसे बड़ा ड्रॉबैक पॉइंट है, ठीक है। एग्जाम्पल लेते हैं अपन यहाँ पे। तो जैसे कि मान लो आपने लिया लेमन जूस। क्या लिया बच्चों आपने? Lemon juice. अब मैं आपको पहले बता देता हूं कि लेमन जूस एसिडिक होता है, है ना। लेमन जूस क्या होता है? एसिडिक। अब जैसे ही आप इसमें फिनोफ्थेलिन डालोगे, ठीक है, जैसे ही आप इसके अंदर फिनोफ्थेलिन डालोगे, फिनोफ्थेलिन क्या होता है? कलरलेस होता है। और लेमन जूस क्या होता है? एसिडिक। और आपको मैंने बताया कि जो फिनोफ्थेलिन जो होता है वो एसिड के साथ भी कलरलेस ही रहता है, तो यहां पे वो क्या रहेगा? कलरलेस ही रहेगा। ये कलर आपको याद रखने पड़ेंगे कि फिनोफ्थेलिन जो होता है वो कलरलेस होता है, न्यूट्रल के साथ तो कोई कलर चेंज करता ही नहीं है, तो न्यूट्रल के साथ वो कलरलेस रहेगा और एसिड के साथ भी वो कलरलेस रहेगा, ठीक है, ये बात ध्यान रखना। और अगर मैं बेस की बात करूं, बेसिक सब्सटेंस, अगर मैं बेसिक सब्सटेंस की बात करूं तो बेसिक सब्सटेंस के साथ its colour change to pink, its colour change to pink. Base के साथ इसका जो कलर होगा वो पिंक हो जाएगा, ठीक है। इसका अपन एग्जांपल लेते हैं, देखना यहाँ पे। तो जैसे मान लो अपन ने लिया यहाँ पे सोप सॉल्यूशन। अब मैंने आपको बता दिया कि सोप सॉल्यूशन क्या होता है? बेस होता है, ठीक है। सोप सॉल्यूशन क्या होता है? बेस होता है। अब आपने क्या किया, एक टेस्ट ट्यूब ली और टेस्ट ट्यूब के अंदर आपने क्या भर दिया? सोप सॉल्यूशन भर दिया, ठीक है ना। आपने क्या भर दिया? सोप सॉल्यूशन, और इसमें आपने मिलाया फिनोफ्थेलिन, ठीक है। इसमें आपने क्या मिलाया? फिनोफ्थेलिन, ठीक है। तो जैसे यहां पे आप फिनोफ्थेलिन मिलाओगे इसका कलर क्या हो जाएगा? Colour becomes pink. यहाँ पे कलर क्या हो जाएगा सोप सॉल्यूशन के अंदर? पिंक। जिससे कि हमें यह पता लग जाएगा कि फिनोफ्थेलिन मिलाने के बाद सोप सॉल्यूशन का कलर पिंक हो चुका है, तो सोप सॉल्यूशन कौन से नेचर का होता है? बेस नेचर का। तो फाइनल पॉइंट आप सुन लो यहाँ पे बच्चों, फिनोफ्थेलिन जो होता है ये कलर इंडिकेटर होता है, मतलब ये एसिडिक या बेसिक नेचर को कैसे डिफ्रेंशिएट करेगा? कलर के बेसिस पे। ये एसिडिक या बेसिक सब्सटेंस के अंदर अपने कलर को चेंज कर लेगा और उस कलर के बेसिस पे आपको बताना है कि वो जो सब्सटेंस है वो एसिड है या फिर बेस है।
उसके लिए आपको पहले ही फिनोफ्थेलिन की कलर नॉलेज होनी चाहिए कि फिनोफ्थेलिन जो होगा वो एसिड के साथ क्या कलर देगा, बेस के साथ क्या कलर देगा, वो आपको पता होना चाहिए। ठीक है, तो फिनोफ्थेलिन जो होता है वो खुद कलरलेस होता है। अब मैंने आपको बताया कि न्यूट्रल के साथ तो कोई कलर चेंज करने नहीं वाला, तो वो न्यूट्रल सब्सटेंस के साथ तो क्या रहेगा, कलरलेस ही रहेगा। ठीक है, न्यूट्रल सब्सटेंस के साथ तो क्या रहेगा, कलरलेस। लेकिन फिनोफ्थेलिन की सबसे बड़ी दिक्कत यह है कि वो एसिड के साथ भी कलरलेस रहता है, है ना, एसिड के साथ भी वो क्या रहेगा, कलरलेस ही रहेगा। तो आप याद रखना कि फिनोफ्थेलिन को यूज करके आप एसिडिक सब्सटेंस और न्यूट्रल सब्सटेंस को कभी भी डिस्टिंग्विश नहीं कर सकते। यह एक इसका ड्रॉबैक पॉइंट है। लेकिन आप फिनोफ्थेलिन को यूज करके एसिड और बेस को जरूर डिफ्रेंशिएट कर सकते हो। ठीक है, फिनोफ्थेलिन को आप यूज करके अपने यूज करके एसिड और बेस को जरूर डिफ्रेंशिएट कर सकते हो। ठीक है ना, एसिड के साथ तो ये कलरलेस रहेगा, लेकिन बेस के साथ इसका कलर क्या हो जाएगा, पिंक। तो मान लो आपको एक टेस्ट ट्यूब में कोई सब्सटेंस भर के दे दिया और आपको पता लगाना है कि ये एसिडिक है या बेसिक है, तो आपने क्या किया, आपने फिनोफ्थेलिन डाल दिया उसमें, और जैसे ही आपने फिनोफ्थेलिन डाला उसमें, वो मान लो पिंक कलर का हो गया। क्या हो गया वो सब्सटेंस, पिंक कलर का। तो इससे आपको क्या पता लगेगा कि वह सब्सटेंस कौन से नेचर का है, बेसिक नेचर का। क्यों? क्योंकि फिनोफ्थेलिन जो होता है वो बेस के साथ कौन सा कलर देता है, पिंक कलर देता है। आगे बच्चों ये समझ में, आप इसका स्क्रीनशॉट लो। अब सेम अपन मिथाइल ऑरेंज के लिए पढ़ेंगे, ठीक है ना, ले लीजिए आप इसका स्क्रीनशॉट। हाँ तो बच्चों, ये फिनोफ्थेलिन जो होता है ये न्यूट्रल के साथ, एसिड के साथ और बेस के साथ क्या कलर्स देता है, ये ध्यान रखना आप, ठीक है। अब नेक्स्ट आता है यहाँ पे मिथाइल ऑरेंज, ठीक है ना। नेक्स्ट आता है यहाँ पे मिथाइल ऑरेंज, मिथाइल ऑरेंज, ठीक है। अब देखना, देखो यहाँ पे एक बात आप अच्छे से याद रखना, मिथाइल ऑरेंज को हम मान सकते हैं बेस्ट इंडिकेटर, ठीक है। मिथाइल ऑरेंज को हम क्या मान सकते हैं, बेस्ट इंडिकेटर। अब बेस्ट इंडिकेटर क्यों, इसमें ऐसी क्या खास बात है? तो बच्चों बेस्ट इंडिकेटर ये इसलिए है क्योंकि इसको यूज करके आप तीनों तरह के नेचर को बता सकते हो, ठीक है ना। मतलब तीनों तरह के सब्सटेंस को आसानी से डिस्टिंग्विश कर सकते हो, न्यूट्रल भी, एसिडिक भी और बेसिक भी, ठीक है, क्योंकि ये तीनों के साथ आपको अलग अलग कलर देगा। तो यहां पे ये ध्यान रखना, best indicator because because by using it by using it we can distinguish we can distinguish We can distinguish acidic, basic as well as as well as neutral substance, as well as neutral substance. ठीक है, ये अच्छे से याद रखना आप। तो मिथाइल ऑरेंज जो होता है, मिथाइल ऑरेंज एक बेस्ट इंडिकेटर माना जा सकता है। क्यों माना जा सकता है? क्योंकि आप इसको यूज करके तीनों को एक दूसरे से डिस्टिंग्विश कर सकते हो, क्योंकि ये न्यूट्रल के साथ भी अलग कलर देगा, एसिड के साथ भी अलग कलर देगा और बेस के साथ भी अलग कलर देगा। एग्जाम्पल लेते हैं, देखना यहाँ पे मिथाइल ऑरेंज, मिथाइल ऑरेंज। अब सबसे पहले तो अगर मैं आपसे ये पूछूं कि इसका कलर क्या होगा, इस इंडिकेटर का खुद का कलर क्या होता है, तो नाम में पता लग जाएगा बच्चों, ऑरेंज। ठीक है, इसका कलर क्या होता है? ऑरेंज। याद रखना है, ऑरेंज कलर का इंडिकेटर है ये। ठीक है, अब देखो इधर न्यूट्रल के साथ, एसिड के साथ और बेस के साथ इसके कलर में क्या चेंज आएगा। ठीक है, तो देखो इधर अभी मैंने आपको बताया कि कोई भी इंडिकेटर अपना जो कलर है वो न्यूट्रल के साथ चेंज नहीं करेगा, है ना। न्यूट्रल के साथ उसका कलर क्या रहेगा? सेम रहेगा। तो यहाँ पे जो मिथाइल ऑरेंज है, मिथाइल ऑरेंज न्यूट्रल के साथ तो कौन से कलर का रहेगा? रिमेन्स ऑरेंज, ऑरेंज कलर का रहेगा। ठीक है, ये ध्यान रखना कि जो मिथाइल ऑरेंज है ना, मिथाइल ऑरेंज का जो कलर होता है वो ऑरेंज होता है, और कभी भी न्यूट्रल सब्सटेंस के साथ ही अपने कलर को चेंज करते ही नहीं है। तो ध्यान रखना न्यूट्रल सब्सटेंस के साथ इसका कलर क्या रहेगा? ऑरेंज ही रहेगा। तो फॉर एग्जाम्पल मान लो मैंने सॉल्ट सॉल्यूशन लिया, ठीक है ना, मान लो मैंने क्या लिया? सॉल्ट सॉल्यूशन। ये टेस्ट ट्यूब ली मैंने और टेस्ट ट्यूब के अंदर मैंने सॉल्ट सॉल्यूशन मिला दिया, मतलब सॉल्ट सॉल्यूशन भर दिया मैंने टेस्ट ट्यूब के अंदर, और इसमें मैंने क्या मिलाया? मिथाइल ऑरेंज। ठीक है, मिथाइल ऑरेंज। अब मिथाइल ऑरेंज खुद कौन से कलर का था? ऑरेंज कलर का। ठीक है ना, जो मिथाइल ऑरेंज है ये खुद कौन से कलर का था? ऑरेंज कलर का था। तो ये ध्यान रखना ये रिमेन्स ऑरेंज ही रहेगा। ठीक है ना, रिमेन्स ऑरेंज, यहां पे इसका कोई कलर चेंज नहीं होगा, रिमेन्स ऑरेंज। ठीक है, यहां पे देखो एसिडिक सब्सटेंस के साथ मिथाइल ऑरेंज क्या कलर देता है? रेड। ठीक है, जो एसिडिक सब्सटेंस है, एसिडिक सब्सटेंस के साथ ये क्या कलर देता है? रेड। तो ध्यान रखना Colour of indicator, colour of indicator changes to red. मतलब मिथाइल ऑरेंज इंडिकेटर का जो कलर है वो क्या हो जाएगा, चेंज होके रेड हो जाएगा। ठीक है, तो देखना इधर एग्जाम्पल लिया, जैसे कि मान लो मैंने लेमन जूस, ठीक है ना, एग्जाम्पल क्या लिया मैंने, मान लो लेमन जूस। अब बच्चों लेमन जूस के अंदर मैंने यहां पे क्या भरा, मिथाइल ऑरेंज डाल दिया। ठीक है ना, लेमन जूस के अंदर मैंने क्या मिला दिया, मिथाइल ऑरेंज। अब अभी अपन ने देखा था कि जो लेमन जूस होता है वो कौन से नेचर का होता है, एसिडिक नेचर का। ठीक है, लेमन जूस जो होता है वो कौन से नेचर का होता है, एसिडिक नेचर का होता है। ठीक है, लेमन जूस जो होता है वो कौन से नेचर का होता है, एसिडिक नेचर का। और जो मिथाइल ऑरेंज है, एसिड में डालने के बाद उसका कलर क्या हो जाता है, रेड हो जाता है। तो याद रखना अच्छे से, it colour change to red. ठीक है, it colour change to red basic substance के साथ। यह आप अच्छे से याद रखना कि बेसिक सब्सटेंस के साथ मिथाइल ऑरेंज का जो कलर है, ठीक है ना, जो बेसिक सब्सटेंस है, बेसिक सब्सटेंस के साथ मिथाइल ऑरेंज का जो कलर है ये चेंज होके क्या हो जाता है, येलो। ठीक है ना, याद रखना, colour of indicator, colour of indicator change to yellow, colour of indicator change to yellow. ठीक है ना, ये वाली बात आप अच्छे से याद रखना, colour of indicator change to yellow. देखो इधर, ये आपने टेस्ट ट्यूब ली, ठीक है ना, और टेस्ट ट्यूब के अंदर आपने क्या भर दिया, सोप सॉल्यूशन। टेस्ट ट्यूब के अंदर आपने क्या भर दिया, सोप सॉल्यूशन भर दिया। ठीक है, अब आपने इसके अंदर क्या किया, मिथाइल ऑरेंज मिला दिया, मिथाइल ऑरेंज। मैंने अभी आपको बताया था कि सोप सॉल्यूशन का नेचर क्या होता है, बेस। सोप सॉल्यूशन जो होता है वो बेस नेचर का होता है, तो मिथाइल ऑरेंज का कलर क्या हो जाएगा, येलो। ठीक है, इसका मतलब यह है कि जो मिथाइल ऑरेंज होता है ये न्यूट्रल के साथ ऑरेंज कलर देगा, एसिड के साथ रेड कलर देगा और बेस के साथ येलो कलर देगा। तो तीनों के तीनों सब्सटेंस के साथ अलग अलग कलर देगा, इसलिए हम यहाँ पे इसकी हेल्प से तीनों को डिस्टिंग्विश कर सकते हैं और इसलिए मैंने इसे सबसे बेस्ट इंडिकेटर बोला है, और ये आप अच्छे से याद रखना बच्चों। ठीक है, तो ये हुआ हमारा इंडिकेटर आज कंप्लीट आर्टिफिशियल वाला। Natural indicator and olfactory indicator मैं लेक्चर नंबर टू में डिस्कस करूंगा।
आप ये बिल्कुल अच्छे से पढ़िएगा। अगर आपको पूरे टॉपिक में कोई भी दिक्कत हो, कहीं पे अगर आपको नहीं समझ में आया हो, वापस अगर डिस्क्राइब करना हो पूरे टॉपिक को, तो आप आराम से कमेंट बॉक्स में लिख देना, ठीक है। कोई भी क्वेश्चन आपको पूछना हो कमेंट बॉक्स में आप लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है बच्चों। तो I hope आप आज को आज का जो टॉपिक है वो आपको अच्छा लगा होगा, ठीक है। तो आप बिल्कुल, अगर आपको टॉपिक अच्छा लगा है तो ध्यान रखना लेक्चर को लाइक कीजिएगा, उसके बाद चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, ठीक है, और बेल आइकन पर जरूर प्रेस कीजिएगा ताकि आपको आगे जो अगले लेक्चर्स हैं उनके नोटिफिकेशंस लगातार मिलते रहे, ठीक है ना बच्चों। Bye bye.